साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Raman_Vidhyarthi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो इमला लिखना सीखें। इमला जो कि एक अरबी भाषा का शब्द है, हिंदी में कहते हैं श्रुतलेख यानी सुनकर लिखना। हम बोलेंगे और आप सुन सुनकर अपनी कॉपी पर लिखेंगे और हमारे लिखे हुए से मिलाते चलेंगे। यदि किसी शब्द को आप ठीक से ना लिख पाएँ तो उस शब्द के नीचे निशान लगा दें और वीडियो देखने के बाद में उस शब्द को अपनी कॉपी पर बार बार लिखें। इतनी बार लिखें कि अब की बार जब आप शब्द को लिखें तो बिल्कुल ठीक ठीक लिख पाएँ। तो उम्मीद करते हैं आप अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे साथ लिखने के लिए तैयार होंगे। तो लिखिए, लिखिए बहस से मिलने वाली, बहस से मिलने वाली, बहस से मिलने वाली, बहस से मिलने वाली क्षणिक विजय, क्षणिक विजय, क्षणिक में छतरी वाला छा लिखा जाएगा, क्षणिक विजय, क्षणिक विजय खोखली विजय होती है, खोखली विजय होती है, खोखली विजय होती है, खोखली विजय होती है। विराम लिखेंगे। आगे लिखेंगे इससे सामने वाले के, इससे सामने वाले के, इससे सामने वाले के, इससे सामने वाले के विचार नहीं बदलते हैं, विचार नहीं बदलते हैं, विचार नहीं बदलते हैं, विचार नहीं बदलते हैं। इतना आपने लिखा होगा, मिला लीजिए। बहस से मिलने वाली क्षणिक विजय खोखली विजय होती है, इससे सामने वाले के विचार नहीं बदलते हैं। आगे लिखिए, इसके बजाय, इसके बजाय, इसके बजाय, इसके बजाय उसके मन में, उसके मन में, इसके बजाय उसके मन में द्वेष और दुर्भावना, द्वेष और दुर्भावना, द्वेष और दुर्भावना उत्पन्न होती है, उत्पन्न होती है, उत्पन्न होती है, विराम लिखेंगे, उत्पन्न होती है, विराम लिखेंगे और आगे लिखिए, जो काफ़ी समय तक, जो काफ़ी समय तक, जो काफ़ी समय तक, जो काफ़ी समय तक कायम रहती है, कायम रहती है, कायम रहती है, कायम रहती है। इतना आपने लिख लिया होगा, मिला लीजिए। इसके बजाय उसके मन में द्वेष और दुर्भावना उत्पन्न होती है जो काफ़ी समय तक कायम रहती है। आगे लिखिए, आगे लिखिए, कुछ बोले बिना, कुछ बोले बिना, कुछ बोले बिना, कुछ बोले बिना अपने कार्यों से, अपने कार्यों से, अपने कार्यों से दूसरों को, दूसरों को, दूसरों को प्रभावित करना, प्रभावित करना, प्रभावित करना बहुत ज़्यादा असरदार, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा असरदार होता है, असरदार होता है, असरदार होता है। विराम लिख दीजिए। आगे लिखिए, बोलने से अच्छा है, बोलने से अच्छा है, बोलने से अच्छा है, बोलने से अच्छा है कि काम करके, कि काम करके, बोलने से अच्छा है कि काम करके, कि काम करके दिखाया जाए, कि काम करके दिखाया जाए, कि काम करके दिखाया जाए। विराम लिख दीजिए और अपना लिखा हुआ मिला लीजिए। कुछ बोले बिना अपने कार्यों से दूसरों को प्रभावित करना बहुत ज़्यादा असरदार होता है। बोलने से अच्छा है कि काम करके दिखाया जाए। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हम लोगों ने इमला लिखना सीखा और उम्मीद करते हैं आपने पहली बार में ही बिल्कुल ठीक ठीक लिखा होगा। यदि आपसे एक दो शब्दों में गलती हो गई है तो कोई बात नहीं, उन शब्दों को आप अपनी कॉपी पर बार बार लिखिए। इतनी बार लिखिए कि अब की बार जब आप उस शब्द को लिखें तो बिल्कुल ठीक ठीक लिख पाएँ। यदि आप ज़्यादा शब्दों में गलती कर कर गए हों और ज़्यादा शब्दों को आप ठीक से ना लिख पाए हों तो वीडियो को दोबारा देख लीजिए। और ज़्यादा कठिनाई हो रही हो आपको इमला लिखने में तो आप पहले इन सभी शब्दों को, इस पूरे पाठ को देख देख कर लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद इमला लिखिए और धीरे धीरे अभ्यास कीजिए। और ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारी वीडियो देखी जाए, ज़रूरी यह है कि कम वीडियो देख के अधिक से अधिक सीखा जाए। मेरा मतलब ये नहीं है कि आप अधिक वीडियो देखिए, एक ही दो वीडियो देखिए एक दिन में, लेकिन ठीक से समझते हुए चलिए, ठीक है। तो यदि आप ठीक से लिख पाएँ तो बड़ी अच्छी बात है, यदि आप ठीक से ना लिख पाए हों तो दोबारा फिर से देख लीजिए, देख देख कर लिख लीजिए और उसके बाद इमला लिखना सीखिए। बहुत ज़्यादा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, कम वीडियो देखिए लेकिन अच्छे से सीखिए, बढ़िया से सीखिए। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और हमारे चैनल Raman Vidhyarthi को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमने अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत सरल और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से हिंदी लिखना पढ़ना सिखाया है और हमारे जिन साथियों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो साथी अभी-अभी हमारे कहने पर सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको भी बहुत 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 धन्यवाद। मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।